अगले आने वाले कुछ महीनों में आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या एआई हर जगह नज़र आएगी। ना सिर्फ ये कि आपको एआई हर जगह नज़र आएगी, बल्कि अगर आप क्लाउड इंजीनियर हैं और फॉर एग्जांपल AWS में काम कर रहे हैं, तो आपको AWS क्लाउड के अंदर हर जगह हर सर्विस के साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंटीग्रेटेड नज़र आएगी। ये बस कुछ दिनों की बात है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा इंतहाई सादा अल्फाज में कि AWS की generative AI service Bedrock क्या है और ये किस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश कर रही है। इससे पहले कि मैं आपको एक्सप्लेन करूं कि Amazon Bedrock क्या सर्विस है, उससे पहले बहुत क्विकली हम कुछ बेसिक कंसेप्ट्स को देख लेते हैं। सबसे पहला कंसेप्ट जो आपको पता होना चाहिए वो होना चाहिए मॉडल का, कि ये मॉडल होता क्या है, एआई मॉडल क्या चीज़ होती है। एआई मॉडल एक एल्गोरिथम होता है, एक टूल होता है जो कि बेस कर रहा होता है एक बहुत लार्ज डेटा सेट के ऊपर। जब हम लार्ज डेटा सेट की बात करते हैं तो आप एग्जांपल के तौर पर ले लें, जैसे अगर ट्विटर है जो कि गुज़िश्ता 10, 12 साल 15 साल से चल रहा है और उसके अंदर लोग कंटेंट जनरेट कर रहे हैं और वो पेटाबाइट्स ऑन ऑफ पेटाबाइट्स का डेटा उसके अंदर पड़ा हुआ है। इसी तरह आप फेसबुक को ले लें जिसके अंदर कंटेंट है, बहुत ज़्यादा कंटेंट है लोगों का जनरेट किया हुआ, अगेन पेटाबाइट्स ऑफ डेटा। और अगर आप इंटरनेट को ले लें, वेबसाइट्स ले लें, तो billions and billions of websites वहाँ पे पड़ी हुई हैं। तो ये जो सारा ये है लार्ज डेटा सेट। जो मॉडल होता है वो एक ऐसा एल्गोरिथम होता है जो कि इस लार्ज डेटा सेट के ऊपर बेस कर रहा होता है विदाउट एनी ह्यूमन की इंटरवेंशन के। कि large data cell large data set जो है उसको ये मॉडल ब्राउज करता है और उसमें से डिसीजन मेकिंग प्रोसेस के लिए डेटा एक्सट्रैक्ट करता है। ये काम होता है मॉडल का। अब अगला कंसेप्ट है foundational model या base model का। foundational model या base model ऐसा मॉडल होता है जो कि लार्ज डेटा सेट के ऊपर बेस कर रहा होता है और उस लार्ज डेटा सेट की बेस के ऊपर आप उस मॉडल के थ्रू कुछ टास्क परफॉर्म कर सकते हैं जो कि ह्यूमन अगर करे तो उसको बहुत टाइम लगेगा। फॉर एग्जांपल कि आप उसको एक पैराग्राफ दें इंग्लिश का या किसी भी लैंग्वेज का, और ये जो foundational model है ये उस पैराग्राफ को पढ़ेगा और उसमें से आपको बताएगा कि इस पैराग्राफ के का पर्पस क्या है, इसकी टोन क्या है, क्या ये आ, अगर फॉर एग्जांपल वो एक गज़ल है या कोई नज़म है तो आपको बताएगा कि क्या ये कोई अफसुर्दा गज़ल है, कोई रोमांटिक गज़ल है, किस किस्म की गज़ल है ये। अगर आप उसको कोई आ, एक मजमून देते हैं पढ़ने के लिए, वो उस मजमून को पढ़ेगा और आपको बताएगा कि इस मजमून का टॉपिक क्या है। अगर आप उसे कहते हैं कि ओके इस ये पाँच पेज का एक मजमून है, ऐसे है, इसको तुम समरी मुझे बना दो, तो वो आपको एक उस ऐसे को पढ़ेगा और उस पैराग्राफ उस ऐसे की समरी बना देगा। इसी तरह अगर आप उसको कोई इमेजेस दिखाते हैं और उसे कहते हैं कि इन इमेजेस को बताओ कि मुझे ये क्या है, तो वो इमेजेस को पढ़ेगा और इन इमेजेस को बता देगा कि क्या ये कोई सीन है, कोई नेचुरल कोई कुदरती नज़ारा है, कोई नेचुरल सीन है या कोई जानवर है, क्या चीज़ है। तो ये काम जो मॉडल एआई का मॉडल कर रहा होता है उसको बोलते हैं foundational model या base model. अच्छा, अब आते हैं हम कि Amazon Bedrock क्या है। Amazon Bedrock का पर्पस ये है कि ये आपको एक ऐसी सर्विस प्रोवाइड करेगा AWS के अंदर जो कि डिफरेंट मॉडल प्रोवाइड कर रही होगी आपको। यानी कि आपको Amazon Bedrock के थ्रू आप अगर चाहते हैं कि आपने कोई ऐसे लिखना है खुद से, तो आप इस Amazon Bedrock को के, के पास जाएंगे, इसे कहेंगे कि आ, मुझे जो है ये ऐसे लिख दो इस टॉपिक के ऊपर। तो Amazon Bedrock आपको बिहाइंड the scene उसके पास एक foundational model होगा जो कि उसका पर्पज़ यही होगा कि वो ऐसे राइटिंग करेगा या कंटेंट राइटिंग करेगा, तो वो आपके टॉपिक के मुताबिक आपको एक ऐसे लिख के दे देगा। तो इसका फ़ायदा क्या होगा, आपको कोई foundational model ढूंढने की ज़रूरत नहीं, आपको किसी base model को ढूंढने की ज़रूरत नहीं, आपको एआई के पता होने की ज़रूरत नहीं, आप सिंपली सर्विस यूज़ करेंगे और आपको कंटेंट मिल जाएगा। इसी तरह अगर आप चाहते हैं कि आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके अंदर चैट जीपीटी की तरह का चैटबॉट हो, लेकिन फ़र्क ये हो कि जो आपका चैटबॉट हो एआई वाला, वो आपकी ऑर्गेनाइजेशन के डेटा के ऊपर ट्रेन हुआ हो और जब भी आपकी ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉयज़ उस चैटबॉट के पास जाएं और कोई क्वेश्चन करें आपके ऑर्गेनाइजेशन से मुतल्लिक, तो वो उसी स्पेसिफिक डेटा सेट के मुताबिक आंसर करे। तो ये आप कर सकते हैं। इसी तरह इंटेलिजेंट सर्चिंग आप कर सकते हैं, जो मैंने आपको इमेज क्लासिफिकेशन का बताया उसका अलग से foundational model behind the scene होगा, वो आपको उसको बारे में वरी करने की जरूरत नहीं है, Amazon Bedrock will take care of it. इसी तरह अगर आपने समरी बनानी है किसी टेक्स्ट की, वो भी ये काम कर सकता है। इसके अलावा भी काफ़ी का, काफ़ी सारे काम कर सकता है। तो अब आप ये देखें कि ये जो काम हो रहा है सारा, इसमें हम एक अगर आप गौर करें तो ये जो मॉडल है ये एक ह्यूमन लाइक काम कर रहा है। Amazon Bedrock की जो सर्विस है ये आपको टेक्स्ट की समरी बना के भी दे रही है, ये आपको इमेज क्लासीफाई करके भी दे रही है, ये आपको सर्च भी इंटेलिजेंट करके दे रही है। तो ये काम है Amazon Bedrock का, और इस फील्ड को और इस सारे कंसेप्ट को हम बोलते हैं Generative AI या जेन एआई इन शॉर्ट। तो ये सारा सिलसिला है इस Amazon Bedrock का।
अभी तक AWS ने इसको पब्लिक रिलीज नहीं, नहीं किया, लेकिन बहुत जल्द AWS को पब्लिकली भी रिलीज़ कर देगी। मैंने यही वीडियो इंग्लिश में भी है और मैं इसका लिंक अभी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में पोस्ट कर दूंगा और इसके अलावा जो AWS की अपनी होम पेज है Bedrock का, उसका लिंक भी पोस्ट कर दूंगा। I am trying to get access to Bedrock और जैसे ही मुझे एक्सेस मिलेगी तो मैं इसकी हैंड्स ऑन ट्रेनिंग की भी एक वीडियो रिलीज़ करूँगा। uh, इसके अलावा भी अगर आप चैनल के ऊपर सर्च करें तो काफ़ी सारी वीडियोस हैं Generative AI के ऊपर, एआई के ऊपर और डिफरेंट एआई की टूलिंग के ऊपर। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके कोई भी फीडबैक है, कोई भी क्वेश्चंस हैं, तो प्लीज़ उसको वीडियो की कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर दें। शुक्रिया।